जैस्री राधिकृष्णु आप सभी का हमारी यूटूब चैनल पे बहुत-बहुत स्वागत है। आईए आज सुनते हैं स्रावन मास शुक्ल पक्षु की पुत्रदा एक आदसी पारण के दिन तुलसी माता की कदा। जो भी भक्त सची सरद्धा के साथ भगवान विश्णु का पूजन करते हैं, भगवान शालिक राम का पूजन करते हैं, माता तुलसी का पूजन करते हैं, एक आदसी का ब्रत करते हैं, इसे भगवान स्री हरी विश्णु अती प्रशन होते हैं और अपना कृपा परदान करत और भ्रट्ति के जब पाप और ताप नश्ठ होते हैं और सभी प्रकार फिर सांसारिक सुखों की प्राप्ति होती हैं कि न्हीं दर्व में तुल्सी का बड़ा हिं विशृश महत्तु compose गया है माता तुलसी ज्यों की अपने भक्तों के सभी प्रकार के पापों को निश्ट करने वाली है और भगवान विश्णु को जो कि तुलसी दल अति प्रिय होता है बिना तुलसी दल के भगवान विश्णु उस पूजन को स्विकार नहीं करते हैं और जहां पर भी तुलसी का विक्ष होता है वहां पर यम के करते हैं। माता तुलशी का विवा जो कि भगवान शालिक राम के साथ पिति बिधान के साथ करते हुए कथाबी सर्वन करना चाहिए इससे बहुए विश्णु और माता माता तुलशी का क्रपा प्रप्ध होता है। तो सुनते हैं शुकलि पक्षुकी पुत्रदा एक आदस्वादसी पारण में तुलसी माता की कथा अगर आप एक आदसी ब्रत द्वादसी पारणा तिथी के दिन ब्रहमन दक्षिना अन्नदान वस्त्रदान गौदान आदे के लिए देना चाहते हों तो आप अपने स्रधा और सामर्थ के अनुसार हमें डिस्क्रिप्शन में जाकर के वहां से गूगल पे फोन पे या एकाउंट नंबर के माध्यम से आप अपने स्रधा और सामर्थ के अनुसार हमें ब्रहामन दक्षेना परदान कर सकते हैं तो आईए सुनते हैं तुलशी माता की कथा था तो बोलिये प्रेम से माता तुलशी की जै भगवान स्री हरी विष्णू की जै माता लक्ष्मी की जै भगवान शाली ग्राम की जै एक आदशी माता की जै सर्व दिवी दिवता की जै तुलसी से जुड़ी हुई एक कथा जो की बड़े ही प्रचलित है स्रीमत देवी भागवत पुराण में इनके दिव अवतरण की दिव लीला कथा भी बताई गई है एक बार भगवान शिव ने अपने तेज को सबुद्र में फेक दिया उससे एक महातेजस्वी बालक ने जन्म लिया यह बालक जो की आगे चलकर जालंधर के नाम से पराक्रमी देत्यराजा बना इसकी राजधानी का नाम जो की जालंधर नगरी पड़ा देत्यराज काल ने यहां भगवान से मि उसे पराजित होकर माता पारवती को पाने की लालसा से कईलास प्रवत कर पहुंच गया भगवान देवादिदेव शिव का ही रूप धारण कर माता पार्वती के समीप गया परलतु माता ने अपने योग बल से उसे तुरंत ही पहचान लिया तथा वहां से अंतर ध्यान हो गई देवी पार्वती ने कुरुद्ध होकर सारा बृतान भगवान विश्णु को सुनाय जालंधर की पत्ने ब्रिंदा अत्यंत ही पती ब्रता इस्तरी थी उसी के पती ब्रत धर्म की शक्ती से जालंधर ना तो मारा जाता था और ना ही पराजीत होता था इसलिए जालंधर का नास करने के लिए ब्रिंदा के पती ब्रत धर्म को भंग करना बहुत ही जरूरी था जिनहें देखकर ब्रिंदा भैवीत हो गई रिशी ने ब्रिंदा के सामने पल में दोनों को भश्म कर दिया उनकी शक्ति को देखकर बिंदा ने कैलास परवत पर महादेव के साथ युद्ध कर रहे अपने पती जालंधर के बारे में पूछा रिशी ने अपने माया जाल से दो वानर को प्रकट किये एक वानर के हाथ में जालंधर का शिर था तथा दूसरे के हाथ में धर था अपने पती की यह दशा को देखकर विंदा मुर्शित होकर वही पर गिर पड़ी होश में आने पर उन्हों ने रिशी रूपी भगवान से विंदी की कि वहाँ उसके पती को जिवित करे भगवान ने अपनी माया से पुनह जालंधर का शिर धर से जोड़ दिया परंतु स्वयम भी वहाँ उसी सरीर में प्रवेश कर गया ब्रिंदा को इस चलका जरा भी पता ना चल पाया जालंधर बने भगवान के साथ ब्रिंदा पती ब्रता सा विवहार करने लगी जिससे उसका सतित्व भंग हो गया ऐसा होते हैं ब्रिंदा का पती जालंधर जो कि भगवान शिप्षे युद्ध कर रहा था वो युद्ध में हार गया और मारा गया इस सारे लेला का जब ब्रिंदा को पता चला तो अहां कुर्द होकर भगवान विशनू को जो कि शिला होने का सराप दे दिया तथा स्वेम भी सती हो गई जब ब्रिंदा भश्म हुई वहाँ पर तुलसी का पौधा हुगा भगवान विश्णु ने ब्रिंदा से कहा कि हे ब्रिंदा तुम अपने सत्रित्यों के कारण मुझे लक्ष्मी से भी अधिक प्रिय हो गई हो अब तुम तुलसी के रूप में सदा ही मेरे साथ रहोगी जो म इस घर में तुलसी होती है वहाँ पर यम के दूत भी और समय नहीं आ जा सकती गंगा वह नर्मदा के जल में अश्णान तथा तुलसी का पूजन बराबर माना जाता है चाहे मनुश्य कितना भी पापी क्यों न मिर्दू के समय जिसके प्राण मंजरी रहित तुलसी और गं तुलसी वह आवले की साया में अपने पितरों का स्राध ध करता है उसके पितर भी मुक्षु को प्राप्त हो जाते हैं। इस प्रकार से जो भीभग्त सछी स्रधा के साथ भगवान विष्णु का पूजन करते हैं भगवान विश्णु को तुलसी दल अर पीत करते भगवान शालिक राम का पूजन करते हैं माता तुलसी का पूजन करते हैं भगवान शालिक राम के साथ माता तुलसी का विवाह संपन्न करते हैं उन्हें विपुल यश की प्राप्ति होती है तथा सभी प्रकार के पापों का नाश होता है तथा सभी प्रकार के मनुरत शिद तो बोलिये प्रेम से भगवान विश्णु की जै, माता लक्ष्मी की जै, तुलशी माता की जै, भगवान शालिक राम की जै, सरवदीवी दीवता की जै इसी प्रकार से, जो भी भक्त सची सरधा के साथ, नियम और निश्ठा के साथ, भगवान विश्णु का पूजन करते हैं, भगवान शालिक राम का पूजन करते हैं, तुलशी माता का पूजन करते हैं, उनके सभी प्रकार के दुख और खष्ट दूर हो जाते हैं, तथा भग जानकारी आपको अच्छा लगा हो ऐसे ही ग्यान बर्धक जानकारिया प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल पे अगर आप नए है तो चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें साथ में वेल आइकन घंटी को दबाए ताकि मेरे वीडियो का नोट्फिकेशन आप को समय से मिलता रहे वीडियो को लाइक करें शेयर करें शुखी रहें और स्वस्त रहें जैसरी राधिक्रिष्ण धन्यवाद